जब खाना बनाते समय ये समझ ना आए कि आज खाने में क्या बनाया जाए जो सबको बहुत ही पसंद आए तो एक बार मेरी ये मखाना मटर की रेसिपी को ट्राई करके देखिए फ्रेंड्स, आपको ये इतनी पसंद आएगी कि आप इससे दो रोटी एक्स्ट्रा ही खा लेंगे। चलिए देखते हैं कि हम मखाना मटर से क्या बनाते हैं। तो यहाँ मैंने लिया है एक कप मखाना, गैस को ऑन कर लेंगे और इसको हम मीडियम फ्लेम पे अच्छे से सेक लेंगे ताकि जो मखाने हैं अच्छे से क्रिस्पी हो जाए, करारे से हो जाए। और यहाँ कुछ देर सेकने के बाद में जो मखाने हैं अच्छे से क्रिस्पी भी हो गए हैं, कलर भी चेंज हो गया है। अब इनको निकाल लेंगे हम। मखानों को निकालने के बाद में अब इसमें जाएगा एक चम्मच तेल। तेल में डाल देंगे हम छोटी आधी चम्मच जीरा का, साथ में डाल देंगे दो हरी इलायची। फ्लेवर के लिए डाल देंगे इसमें हम दो चुटकी हींग, अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तड़का फ्राई हो गया, इसमें डाल देंगे दो प्याज रफली कटा हुआ। साथ में जाएगा एक टुकड़ा अदरक का, चार से पाँच कली लहसुन की और दो लाल मिर्च। सबको हम हल्का सा गुलाबी होने तक फ्राई कर लेंगे। और यहाँ प्याज को मैंने हल्का सा गुलाबी होने तक फ्राई कर लिया है। प्याज हल्के से ट्रांसपेरेंट से हो गए हैं। अब इसमें जाएगा फ्लेवर के लिए टमाटर। तो मैंने यहाँ पे लिया है दो टमाटर, इसको मैंने रफली कट कर लिया है, डाल देंगे, अच्छे से मिला देंगे। टमाटर जल्दी से घुल जाए प्याज के अंदर, नरम से हो जाए। तो मैंने यहाँ पे लिया है एक चौथाई नमक, बचा हुआ नमक हम बाद में ऐड कर देंगे, अच्छे से मिला देंगे। ये ग्रेवी बहुत बहुत टेस्टी बनती, ज़रूर ट्राई करिएगा। और यहाँ पे कुछ देर फ्राई करने के बाद में टमाटर नरम हो गए हैं, प्याज भी नरम हो गया है। तो इतना फ्राई करना है हमको, गैस को बंद कर देंगे। अब मसाले को हम हल्का ठंडा कर लेते हैं। जब मसाला हल्का ठंडा हो जाएगा तो इसको हम बिल्कुल बारीक होने तक पीस लेंगे। और यहाँ पे जो मसाला है इसको मैंने अच्छे से ग्राइंड कर लिया है, ये देखिए तो मसाला बन के तैयार है। मसाले को साइड में कर देंगे। अब इसी कढ़ाई में हम डाल देंगे एक चम्मच तेल। तेल को गर्म कर लेंगे। अब इसमें जाएंगे कुछ खड़े मसाले। तो मैंने यहाँ पे लिया है छोटी आधी चम्मच जीरा, चार से पाँच लौंग, पाँच से छः काली मिर्च के दाने लिए हैं। दो टुकड़ा मैंने यहाँ पे लिया है दालचीनी का, एक टुकड़ा मैंने यहाँ पे लिया है जावित्री का। साथ में डाल देंगे दो तेज पत्ते। सभी खड़े मसालों को हम तेल में अच्छे से फ्राई कर लेंगे। खड़े मसालों का अपना अच्छा फ्लेवर होता है, ज़रूर डालिएगा। तो यहाँ पे देखिए खड़े मसाले अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब इसमें जाएगा जो पेस्ट हमने बना के रखा था, अच्छे से मिला देंगे। तो काफ़ी सारा जो पेस्ट है मिक्सी जार में लगा हुआ है, तो मैंने हल्का सा पानी डाल के निकाल लिया है, ये डाल देंगे। ये पेस्ट काफ़ी टेस्टी होता है, तो वेस्ट मत करिएगा। अब सारे पेस्ट को हम एक मिनट के लिए मसालों के साथ में मिक्स कर लेंगे। तो एक मिनट के बाद देखिए जो पेस्ट है अच्छे से मिक्स हो गया है, एकदम परफेक्ट। अब इसमें जाएंगे कुछ सूखे मसाले। तो बहुत ही सिंपल मसाले मैंने यहाँ पे लिए हैं फ्लेवर के लिए। तो पहले हम इसमें डाल देंगे आधी चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच मैंने यहाँ पे लिया है काश्मीरी मिर्च का पाउडर कलर के लिए, एक चौथाई डाल देंगे हम हल्दी पाउडर, आधी चम्मच सब्जी मसाला, साथ में जाएगा इसमें एक चौथाई नमक। और फ्लेवर को बढ़ाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है दो चम्मच कसूरी मेथी, इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब सारे मसालों को हम अच्छे से भून लेंगे मैक्सिमम दो तीन मिनट के लिए, ताकि जो हमने सूखे मसाले डाले हैं उनका जो फ्लेवर है पेस्ट में अच्छे से आ जाए। तो अच्छे से भून लेते हैं ताकि जो मसाले हैं तेल छोड़ दें।
और यहाँ पे कुछ देर भूनने के बाद में देखिए जो मसाला है कितना थिक हो गया, मसालों ने तेल भी छोड़ना शुरू कर दिया है और काफ़ी अच्छी महक आ रही मसालों की। तो मसालों को भूनने के बाद में इसमें जाएगा एक कप मटर। मैंने यहाँ पे ताज़ी मटर ली है, इसको अच्छे से मिला देंगे। तो यहाँ पे जो मटर है मसालों में अच्छे से कोट हो गई है, लेकिन जो मसाले हैं जले नहीं और मटर भी हल्की सी पक जाए तो हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच पानी, अच्छे से मिला देंगे। मसालों में मटर को मिलाने के बाद में इसको हम कवर कर देंगे और बिल्कुल धीमी आंच पे दो मिनट के लिए लो फ्लेम पकने देंगे। दो मिनट के बाद चेक कर लेते हैं तो ये देखिए जो मसाले हैं उन्होंने हल्का हल्का तेल भी छोड़ना शुरू कर दिया है, साथ में जो मटर है वो भी हल्की नरम सी हो गई है, अच्छे से मिला देंगे। अब इसमें जाएगा बहुत ही मेन चीज़ जो कि आज की रेसिपी की जान है, वो है मलाई। तो मैंने यहाँ पे एक दिन की फ्रेश मलाई ली, इसको मैंने अच्छे से फेंट लिया है। अगर नाप से कहें चार चम्मच है, अच्छे से मिला देंगे। क्योंकि हम बना रहे हैं मखाना मटर मलाई, बहुत बहुत टेस्टी बनती है, ज़रूर ट्राई करिएगा। तो पहले हम क्या करेंगे, लो फ्लेम पे मलाई को अच्छे से मिला देंगे मसालों के साथ में। और यहाँ पे जो मलाई है मसालों में अच्छे से मिक्स हो गई है, काफ़ी अच्छी रंगत आ गई मसालों की। साथ में डाल देंगे इसमें हम थोड़े से काजू। तो मैंने यहाँ पे आठ से दस काजू लिए हैं, काजू डालना ऑप्शनल है, अच्छे से मिला देंगे। और यहाँ पे सभी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिला दिया है, जो मसाला है बनके तैयार हो गया है। अब इसमें जाएगा ग्रेवी के लिए पानी। तो मैंने यहाँ पे लिया है एक गिलास पानी। आपको जितनी ग्रेवी चाहिए आप उतना पानी डाल सकते हैं। अच्छे से मिला देंगे, गैस को हाई कर देंगे ताकि जो ग्रेवी है अच्छे से उबाल आ जाए उसमें। तो यहाँ पे जो ग्रेवी है अच्छे से उबलना शुरू हो गई है। अब इस टाइम पे हम गैस को बिल्कुल धीमा कर देंगे, क्योंकि जो मखाने होते हैं वो बहुत ही करी सोख करते हैं, पानी सोख करते हैं। तो एकदम से मखाने करी सोख ना कर लें और आपकी जो करी सूख ना जाए, तो आप गैस को भी धीमा कर दीजिएगा। मखानों को हम करी में अच्छे से मिला देंगे एक बार। जब मखाने अच्छे से करी में डूब जाएंगे, फिर हम गैस को धीमा करने के बाद में इसको ढक देंगे और ढक के पाँच से छः मिनट के लिए पकने देंगे, ताकि जो मटर है पक जाए, मखाने भी नरम से हो जाए और करी भी अच्छे से पक जाए। और यहाँ पे सब्जी को पकते हुए लो फ्लेम पे पाँच मिनट हो गए हैं, चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारी मखाना मटर मलाई बनके तैयार हो गई है एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल में। देख के बस मुंह में पानी आ जाए। इसके आगे मटर पनीर, पालक पनीर भी फीका लगने वाला है आपको। इसको सर्व कर लेते हैं। तो जब भी आपको कुछ समझ ना आए कि आज खाने में क्या बनाया जाए या अचानक से घर में मेहमान आ जाए, पनीर नहीं है, तो बनाइए पनीर को टक्कर देने वाली ये मखाना मटर मलाई, जो कि बहुत बहुत टेस्टी बनती है। सब लोग पनीर को भी साइड में कर देंगे। तो अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, साथ में शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। चलिए मिलते हैं ऐसी अमेजिंग रेसिपी के साथ में। अभी के लिए टेक केयर, बाय बाय। आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, तो प्लीज़ फॉलो करिएगा। अभी के लिए धन्यवाद। Thanks to watch Priyanka kitchen zone.